पाट त्रोण महनतनों रोटलो लेखक परिचय 12 दोस्तो महनतनों रोटलो ए प्रामाणिकतानों बोध करावती कथा छे तेना लेखक छे श्री पन्नालाल पटेल तेमनों जन्म इस्विसन 1912 मां राजस्तान राज्यमां आवेला मांडली गाम मां थवहतो तेमनों मृत्यू इस्विसन 19118 मां थवहतो लेखक श्री पन्नालाल पटेले मलेला जीव अने मान्वीनी भवाई जेवी नवल कथाओ लखी छे जेना कारणे एमने रणजीत राम सुवर्ण चंद्रक अने भारतिय ग्ण्यान पीठ जिवा पुरस्कारों मले आछे काशी नगरी मां एक मूची रहतो हतो ते बहु प्रामानिक हतो संतोशी पन एटलोज एक वार एक साधु आवी मूची ने पुछवा लाग्या मूची भगत मारा पगना पगर खानू शू पड़े मूची ये कहू मारी पासे सीवेला तैयार नथी महराज साधु कहे सीवी दो तो शूलो मूची ये कहू डोड रुपयो साधु ने नवाई लागी बिजाओ ये बै रुपया दे खाड़या हता पची घटाडी ने डोड रुपया सुधिया आवया हता पण आने तो मुळ माज डोड रुपयो कहू साधु ये पुछियो डोड तो कहवानो पन लेवाना केटला मूची साधु सामे जोई हस्वा लाग्यो तैने कहू जे कहवाना ये लेवाना महराज आपनी इच्छा होय तो बनावो साधु ये कहू अच्छा बनावो क्या रे आपशो मूची बोल्यो परमदिवसे आवक्ते साधु कहे जरूर हों मारे परमदिवसे सांजे जवू छे माटे धील न थाए मूची कहे जाओ के न जाओ परमदिवसे तमने आवक्ते जरूर मणी जशे पन साधुने मोची ना वायदामा जरापन विश्वास ना हतो। बिजादिव से वड़ी एणे मोची ने त्या आटो मार्यो। मोची ने पुछु, मोची भगत, केटले आवयो आपनो काम। मोची ये कहिँ, बे फिकर रहो महराज वायदो नहीं चुकू। छताई साधुने शान्ती न वड़ी। 32 से सवार मां वड़ी साधुने विचार आवयो। लावने जरा मोची ने त्या आटो मारू। पन आवक ते तो मोची ये साधुनी किम्मत करी। त्याने कहिँ, महराज तमने मानस पारक्ता आवर्तु न थी। आखी दुनिया जुठु बोले छे एमज तमे मानो छो। नाहक शुकाम धक्का खाओ छो। सांजे आवजो जाओ। सांजे समय प्रमाने साधु आवया। त्यारे पगर्खा बिलकुल तैयार हता। आ जुई साधु मोची उपर बहुग खुश थाया। ते समझी गया, मोची साचुक लो छे, खरे खरो भगत छे, कदी जुठु बोल तो न थी। साधुए तेने ब्या रुपिया आप्या, मोची पासे छुटा पैसा नहता। ते पैसा लईने उभो थायो, तेने साधुने कहुँ जराक उभर हो महराज, उसामेनी दुकाने थी परचुरन लईयावों। साधुए कहुँ, रहवादो भगत, इटला पैसा नी आपना तरफ थी तमाकु पीजो। मोची ये कहुँ, हुँ तमाकु पीतो न थी महराज, तो आपना तरफ थी पगर का सिव्वा माटे नी दोरी लाव जो। ना महराज, धरामनो पैसो मने न खपे, मोची सामेनी दुकाने परचुरन लेवा गयो। साधु तो मोचीनी भावना जोई, एना उपर खुबज खुश थाया। तेमने हलवे क्रही ने जोड़ी माथी पारस मनी काढ़यो। कोई जुए नहीं, ए रिते मोचीना आजारो ने पारस मनी घसी दिधो। बधा आजारो सोना ना थे गया। पच्छी ते मोची पासे गयो। तेनी पासे थी पैसा लेती वकते कहु। भगत, मोठी चणा ना पैसा पन बिक्षा माटे आपशो, तो इश्वर तमारू भलू करशे। मोची एक खिस्सा माथी एक सिक्को आपता कहु। लो, एक मोठी चणा म माशू थशे, ए दुकान तरफ चालतो थयो। एक मुठी चणा तो मारी पासे छे, एम कही साधुए पागु पाड़यो। मोची ए दुकान उपर आवी ने जोय। तो आजार बधा सोना ना, ते समझी गयो कि आ काम पिला साधुनू छे। मोची नो जिव बढ़ी ते निसासो नाखी बबढ़यो। अरे भगवान, हवे हुँ आ सोनाना आजारो थी केविरी ते काम करेश। तेने आजारो लईने घर ना खुणा माना ख्या, पछी उँचे मुकेला घसायेला आजारो उतारी वड़ी पाचो कामे वड़यो। मनो मन एम पन कहतो हतो के गमे पन साधुनी इच्छा तो आपणने सुखी करवानी जहती। विचाराए बार महिना मजूरी करी, त्यारे मांड मांड नवा ओजार वसावी शक्यो। एक वार ते भजन गणगण तो नीची नजरे सिवतो हतो। त्या एना काने कोईकनो अवाज पड़यो। कैम छो मोची भगत, मोची ये जोयू, तो ए पिलाज साधु हता। त्याने साधुने कहुँ। ओजार बगाडी गया हता। एज ने तमे साधु महराज साधुने नवाई लागी। एमने तो हतु, पोताने ओलकताच मोची भगत पगे पड़शे। मान पान करशे। अने घणों बधो आ भार मान छे। पण एने बदले आ मानस्तो पोताने ठपको आपतो हतो। साधुने वहम पड़यो, आ बिचारो सोनाने पित्तल धारी बैठो लागे छे। तेमने कहु। मोची भगत ओजार बगाड़या नथी। सोनाना बनाव्या छे। क्या छे ए नाकी तो नथी दिधाने मने खबर छे महराज सोनाना छे पण ए सोनू मैं मारा बावडाना बलती ओछु मिलव्यो छे। आवु मफतनू सोनू शुनकर्वु छे। ए पड़या खुणामा तमे पाचाज लई जाओ। साधुए मोची ने शिखामनापता कहु। मोची भगत तमने कशी गम न थी। सोनू वेची ने पईसा बनावो ने मजा करो। आ काची दुकान ने पाकी करो। काम करनार मान सो राखो। बैठा बैठा खाओ ने लहर उड़ाओ। मोची ये पुछू भगवाने आ हाथ पग आप्या छे। एनू शू करू महराज। नवाई भरी आँखे साधु तो मोची भगत सामे ताकीज रहा। मोची ये कहू, साधु महराज भगवाने हाथ पग कई बैठा बैठा खावा माटे नहीं, काम करवा आप्या छे। आ सामढ़ी साधु बोल्या, मोची भगत साची वाद छे। भगवाने काम करवाज हाथ पग आप्या छे। हवे ती हूँ पण हाथे कमाईने जिखाईश, ने तमारा जेवो जीवननों साचो आनंद मिलवेश। साधु कोई उन्डा विचार मा पड़ी गया हता। ओताना कामे वर्ता मोची ये साधु ने पुछू, कैम मुंगा थेई गया। साधुए कहू, हुम मुंगो नथी थाई गयो, विचार मा पड़ी गयो छू। शा विचार मा पड़ी गया छू, महराज। मैं तमने कहू एक होटू छे। तमारी वाद नथी मारी वाद छे। साधुए मोची सामे गंभीर भावे जोईने कहू। हुपण नानू मोटू तपतो करूज छू। जे मारी पासे सोनू बनाववानू साधन छे, छता मैं एनो उप्योग मारी जात माटे कदी ये पन कर्यो न थी। भिक्षा मांगी ने पेट नो खाडो पुरू छू। पन आजे तारी आ भिक्षा नो जे गर्व मारा माहतो ते पन गाली नाख्यो छे। आज ती तमे मारा गुरू ने आज ती हुँ तमारो आ दाखलो याद करेश। ने मारा गर्वने धोतो रहेश। मोची काम कर्वो भुली गयो अने साधुनी पीठ पाचल जोतुज रहो। कामे वलता बबडेओ आप खरा साधु। झाली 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 तमारो याद करेश। झाल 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 काशी नगरी मां एक मूची रहतो हतो थे बहु प्रामाणिक हतो संतोशी पनेट लोज एक वार एक साधु मूची पासे आव्या मूची भगत मारा पगना पगर खानू शू पड़े मारी पासे सिवेला तैयार नथी महराज सिविदो तो शूलो डोड रुपियो साधु ने नवाई लागी बिजाओ ए बै रुपिया दे खाड़े हाता पछी घटाडी ने डोड रुपिया सुधिया आव्या हाता पण आने तो मूड माज डोड रुपियों कहो डोड तो कहवानो पण लेवाना किटला? जे कहवाना ए लेवाना महराज आपनी इच्छा होई तो बनाओ अच्छा बनावो, क्यारे आप शो? परमदिव से आवक्ते जरूर हो, मारे परमदिव से जवू छे, माटे धिल न थाए जाओ के न जाओ, परमदिव से तमने आवक्ते जरूर मडी जसे पन साधुने मोची ना वाईदामा जरा पन विश्वास नहतो राम राम मोची भगत राम राम साधु महराज मोची भगत केटले आव्यो आपडु काम बे फिकर रहो महराज, वाईदो नहीं चुकू छताय साधुने शांती न वली, 32 से सवार मा वली साधुने विचार आव्यो लावने जरा मोची ने त्या आटो मारू, पन आवक्ते तो मोची ये साधुनी किम्मत करी महराज, तमने मानस परक्ता आवड तु न थी आखी दुनिया जुठु बोले छे एमज तमे मानो छो, नाहक सुकाम धक्का खाओ छो, सांजे आओ जो, जाओ सांजे समय प्रमाने साधु आव्या, क्यारे पगर्खां बिलकुल तैयार हता आ जोई साधु मोची उपर बहु खुश्ताया ते समझी गया, मोची साचु कलो छे, खरे खरो भगत छे, ते कदी जोठु बोलतो न थी साधुए तेने ब्य रुपिया आप्या, मोची पासे छुट्टा पैसा नाहता, ते पैसा लईने उभो थायो जराक उभा रहो, महराज, हुँ सामेनी दुकाने थी परचुरन लईयाओ रहवादो भगत, इटला पैसा नी आपना तरफ थी तमाकु पीजो हुँ तमाकु नथी पीतो, महराज तो आपना तरफ थी पगर का सिवा माटे नी दोरी लाओ जो ना महराज, हरामनो पैसो मने न खपे मोची सामेनी दुकाने परचुरन लवागयो साधु ते मोचीनी भावना जोई, एना उपर खुबच खुश्थाया तेमने हलवेक रहीने जोड़े माथी पारस मनी काढ़यो कोई जुए नहीं, एरिते मोचीना उजारोंने पारस मनी घसी दिधो बधां उजारों सोना न थेई गया पछी, ते मोची पासे गयो तेनी पासे थी पैसा लेती वक्ते कहें भगत, मोठी चणाना पैसा पन भिक्षा माटे आपशो तो एश्वर तमारू भलू करशे लो, एक मुठी चणा माशू थसे एक मुठी चणा तो मारी पासे छे मोची ये दुकान उपर आवी ने जोयू तो आजार बधा सोना ना ते समझी गयो के आ काम पेला साधूनू छे मोचीनो जिव बढ़ी गयो अरे भगवान, हवे हुँ आ सोना ना ओजारो थी केवी रिते काम करीश तेने ओजारो लईने घरना खुणा माना ख्या पची उँचे मुकेला घसायला ओजारो उतारी वड़ी पाचो कामे वड़ो गमे तेम पन साधूने इच्छा तो आपणने सुखी करवाने जहती विचाराए बार महिना मजूरी करी त्यारे मांड मांड नवा ओजार वसावी शक्यो एक वार ते बजन गणगण तो नीची नजरे सेवतो हतो क्या एना काने कोईकनो अवाज पड़ेो केम छो मुची भगत ओजार बगाडी गया हता एजने तमे साधू महराज साधूने नवाई लागी एमने तो हतू पोताने ओड़कता ज मुची भगत पगे पडशे मान पान करशे अने गणों बधो आभार मांचे पणे ने बदले आ मानस्तो पोताने ठपको आपतो हतो साधूने दहम पड़ेो आ विचारो सोनाने पित्तल धारी बेठो लागे छे मुची भगत ओजार बगड़्या नथी सोनाना बनाव्या छे क्या छे ना कितो नथी दिधाने मने खबर छे माहराज सोनाना छे पण ए सोनू में मारा बावडाना बड़ती ओछू मेडवी छे आउ मफतनू सोनू सू करवू छे ए पड़या खुणामा तमे पाचाज लई जाओ मुची भगत तमने कशी गम न थी सोनू वेची ने पईसा बनावो ने मजा करो आ काची दुकान ने पाकी करो काम करनार मान सो राखो बैठा बैठा खाओ ने लैर उड़ाओ भगवाने आ हाथ पग आपया छे एने सू करू महराज नवाई भरी आँखे साधू तो मुची भगत सामे ताकीज रहा साधू महराज भगवाने हाथ पग कई बैठा बैठा खावा माटे नहीं काम करवा आपया छे मुची भगत साची वाच छे भगवाने काम करवाज हाथ पग आपया छे हवे थी हूँ पण हाथे कमाईनेज खाईश ने तमारा जिवो जिवननो साचो आनद भ्रवेश साधू कोई उंडा विचार मा पड़ी गया हता केम मुंगा थाई गया हूँ मुंगो नथी थाई गयो विचार मा पड़ी गयो छू सा विचार मा पड़ी गया छो महराज मैं तमने कहिऊ एक होटू छे तमारी वाद नथी मारी वाद छे हूँ पन नानू मोटू तपतो करू जछू जे मारी पास से सोनू बनाववानू साधन छे छता मैं एनों उप्योग मारी जात माटे कदी पन कर्यो नथी भिक्षा मांगी ने पेटनों खाडो पुरूचु पन आजे तारी आ भिक्षा नो जे गर्व मारा माहतो ते पन गाली नाख्योचे आज थी तमें मारा गुरू ने आज थी हूँ तमारो आ दाखलो याद करीश ने मारा गर्वने दोतो रहीश आप खरा सादू भाषा सज्जता बाण दोस्तो भाषा लेखन मा विराम चिन्होंनू घणू महत्वचे खासकरीने अर्थ के भाव अनुसार भाषाने सचोट बनाववा विराम चिन्हों आवशक छे तितलाग उप्योगी विराम चिन्होंनों परिचय के अविये बाढ दोस्तो पहला आपणे पुर्ण विराम विशे शिखिये पहलो वाक्य जुओ भारत मारो देश छे तमे जोशो पिवाक्यने अन्ते पुर्ण विराम मुक्वामा आव्यो छे नीचे मात्र बै शब्दोज लख्या छे ली लिखितंग अनेची चिरंजीव अहीं बन्ने शब्दोने टूकमा लख्या छे जरे शब्दोने टूकमा लख्या थाय त्यारे पुर्ण विरामनों उप्योग थाय छे 12 दोस्तो याद राग्जो पुर्ण विरामनों उप्योग वाक्य पुर्ण थतु बतावा थाय छे कथा शब्दो टूकमा लख्या थाय त्यारे थाय छे बाढ़ दोस्तों हवे आपने अल्प विराम विशे शिखिशूँ पहलो वाक्य जुओ बेविकर रहो महराज वाईदोर नहीं चुकूँ बिजु वाक्य जुओ प्राची, निर्मल, क्रुती अने हिमान चो पुस्तकाले मा गया तमें जोशो तो पहला वाक्य मां बेविकर रहो महराज पची अल्प विराम नों उप्योग थयो छे बिजा वाक्य मां प्राची, निर्मल, ए शब्दों पची अल्प विराम वप्रायो छे अल्प विराम नों उप्योग संबोधन करवा बैठी वधारेक पदो के शब्द समू हो, पची कथा दिर्ध वाक्यों मां वच्चे अटक्वानी जरुर पड़े यारे ठाये छे। बाढ़ दोस्तों, हवे आपड़े प्रश्नार्चीहिन विशे शिखी शूं। पहलू वाक्यवां चो, क्या मुंगा थे गया। बिजू वाक्यवां चो, आवू मफतनू सोनू शूं करवू छे। बन्ने वाक्यमा वाक्यना अंते प्रश्नार्थ चिहन वपरायू छे। वाक्यमा प्रश्नानों भावदर्शावा माटे वाक्यना अंते प्रश्नार्थ चिहन मुक्वामा आवे छे। जिथी वाचत, भावत, ते प्रश्ण वाख्य छे M समझी शके, क्या, कैम, केवू, शा माटे, कई, कौन, कौनू, वगेरे शब्दो प्रश्ण नू भावदर्शावे छे। बाड़ दोस्तो, हवे आपने उद्गार चिहना विश्य शिखिशूं। पहलो वाख्य जुओ, शा विचार्मा पड़ी गळा छो महराज। आ वाख्यमा वाख्यने अंते उद्गार चिहना वपरायू छे। बिजु वाख्य जुओ, जोयू, तो बधावजार सोना ना। आ वाजती वक्ते आपणा मनमा आश्चर्य थाय छे। तेथी उद्गार चिहना मुकायू छे। नवाई, आश्चर्य, पीडा, धिक्कार, हर्ष, प्रशंसा के दुखनी लागनी बतावबा वाख्यमा उद्गार चिहना वपराय छे। क्यारेक कताक्ष करवामा पड़ उद् आवाक्यमा भाधूर अने ससली जोईने भाग्यो ते बन्ने बाबतो विरोधा भाष दर्शावे छे। जमा कताक्ष व्यक्त थरो छे। यारे उद्गार चिहना वपराय छे।